बहुत सारे लोगों के मन में मिसकंसेप्शन रहता है ट्रेडर कभी पैसा नहीं कमाता है। trading अगर आप सही से कर रहे हो, लाइफ कैन बी चेंज। मेरा लाइफ चेंज हुआ है, आपका भी लाइफ चेंज हो सकता है। मेरा अगर आप लोग देख रहे हो कि हाँ मैं बीएमडब्ल्यू चला रहा हूँ या मर्सिडीज चला रहा हूँ, दैट डजेंट मीन दैट कि एक रात में आया है। इसके अंदर आप आइडेंटिफाई कर सकते हो आप किस तरीके से ट्रेड प्लान कर सकते हो, मॉर्निंग में करना क्या है, किस तरीके से स्टॉप लॉस प्लान किया जाता है। मैं आपको ओवरऑल एक स्ट्रक्चर देना चाहता हूँ। I made more than 3.7 CR, तो उसको अगर आप देखोगे आपको समझ में आएगा। Hello everyone, this is Subhasish और मैं एक प्रोफेशनल ट्रेडर हूँ। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ क्या trading से सही में पैसा बन सकता है या नहीं बन सकता है, मैंने कितना पैसा कमाया है और कितना टाइम लगा है, इसके पीछे का प्रोसेस क्या है, प्लान क्या है। और मेक श्योर कीजिए आपको अगर लग रहा है ये बहुत ईजी है, आप अगर सही से प्रोसेस फॉलो नहीं करोगे जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूँ, क्योंकि एज ए ट्रेडर मुझे पता है किस तरीके से पैसा मैंने कमाया है, सेम प्रोसेस अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हो तो आपका जितना भी कैपिटल है वो भी जा सकता है। अगर आप प्रोसेस फॉलो करोगे जिस तरीके से मैंने बोला है तो आप बहुत ही ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। You can not even imagine कि नहीं कितना पैसा मार्केट ऑफर आपको कर रहा है, लेकिन लोग रेडी नहीं है उसको अपने अकाउंट में कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि उन लोग डरते हैं प्रोसेस फॉलो करने के लिए, उन लोगों को डिसिप्लिन लाइफ चाहिए नहीं, उनको शॉर्ट टर्म में पैसा चाहिए। मैं आपको एक पर्टिकुलर फ्रेम बता के देने वाला हूँ, एक पर्टिकुलर प्रोसेस बता के देने वाला हूँ किस तरीके से मैं धीरे धीरे थाउजेंड से लेकर लाख से लेकर करोड़ तक प्रॉफिट तक पहुंचा। trading अगर आप सही से कर रहे हो, लाइफ कैन बी चेंज। मेरा लाइफ चेंज हुआ है, आपका भी लाइफ चेंज हो सकता है। अगर एग्जाम्पल दूँ, लास्ट ईयर पेंडेमिक के बाद बहुत सारे लोग मार्केट के अंदर आ रहे हैं, लेकिन उनको मार्केट क्रैशेस होगा करके समझ में आ गया था, लेकिन इतना रिकवर हो जाएगा from 7000 level to 16-17,000 Nifty history में इतना बड़ा मोमेंटम बहुत स्मॉल टाइम में हुआ है। और पेंडेमिक के बाद लोगों को समझ में आया एक second source of income stock market हो सकता है, और उसके लिए बहुत सारे अकाउंट खोल रहे हैं लोग और बहुत सारे पैसा मार्केट के अंदर आ रहा है और मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है। आज के डेट पे अगर मैं आपको फिगर्स का बात करूंगा, बाहर मार्केट के अंदर या फिर यूएस मार्केट के अंदर 35-40% लोग एक्टिवली इन्वेस्ट करते हैं मार्केट के अंदर, लेकिन whereas India it's near about 4 to 5% होगा। जस्ट इमेजिन करो अगर इंडिया के अंदर 40-50% क्राउड अगर सच में Stock Market के अंदर आना स्टार्ट कर दिए तो फिर ये लेवल जो आपको 17-18,000 दिख रहा है वो मोर देन 50-60 या 1 लाख तक भी जा सकता है। इसका मतलब बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल है। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि नहीं आप लोग मेरा वीडियो देखोगे क्यों, तो इसके लिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ अगर आप मेरे अकाउंट जाके ट्रेड कर देखोगे, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे जानते हैं as a power of stock नाम से। I made somewhere more than only on intraday trading, 95% मेरा इंट्राडे trading था, कभी कभार मैं पोजीशन ले लेता था। I made more than 3.7 CR, तो उसको अगर आप देखोगे आपको समझ में आएगा trading में भी पैसा बन सकता है, that too in a very huge amount. आप इनिशियल डेज का वीडियो अगर देखोगे तो आपको एक आइडिया लगेगा मैं पहले हज़ार में ट्रेड करता था, पाँच हज़ार का रिस्क रहता था, दो हज़ार का रहता, जिस तरीके से स्टार्टिंग से ही आप करोड़ों में नहीं कमा सकते। आप अगर स्लो एंड स्टडी कमाओगे तो नो डाउट ये धीरे धीरे नंबर बन जाएगा, क्योंकि हम लोगों को फॉलो करना है प्रोसेस। तो आपको इन डिटेल्स में चलिए मैं आपको वीडियो स्टार्ट करता हूँ, इन डिटेल्स में बताता हूँ किस तरीके से trading एक्चुअली मैं प्लान करता हूँ। इन स्टार्टिंग मैंने जब trading करियर स्टार्ट किया था तो मुझे फिगर आउट करना था क्या Investing करना चाहिए या लॉन्ग टर्म trading करना चाहिए या इंट्राडे trading करना चाहिए, क्योंकि हर एक जगह ये बोला जाता था trading में पैसा नहीं बनता है, बनेगा तो Investing में बनेगा। एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूँ, कोई स्टॉक अगर लेट से दस रुपये से सौ जा रहा है वो चार साल लग सकता है या इंट्राडे के अंदर मोमेंटम आ सकता है। अगर आप इंट्राडे मोमेंटम के ऊपर डिसीजन ले सकते हो, that means you need to process fast. आपके माइंड में अगर प्रोसेसिंग फास्ट हो रहा है तब आप इंट्राडे भी कर सकते हो। अगर आप कम टाइम में ज़्यादा डिसीजन नहीं ले सकते तो फिर आपको दूसरे ऑप्शन ढूंढने पड़ेंगे, Investing करना पड़ेगा, म्यूचुअल फंड कर सकते हो। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म करना है तो आपको डिसीजन फास्ट लेना पड़ेगा। दोनों केस में आपका फोकस क्या है, पैसा कमाना। आपको कैसे आइडेंटिफिकेशन होगा आप सही जगह पे ट्रेड कर रहे हो या फिर आप सही फोकस कर रहे हो नहीं कर रहे हो, तो आपको मेक श्योर करना पड़ेगा इनिशियल डेज में पहले आप आपका कैपेबिलिटी चेक करो, कुछ ट्रेड लो, आप इंट्राडे का मोमेंटम समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो, अपने आप को टाइम दो। अगर आपको इंट्राडे का मोमेंटम समझ नहीं आ रहा है, शॉर्ट टर्म पता नहीं चल रहा है, मार्केट क्या मूव कर रहा है, आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, फिर आप Investing के ऊपर सोच सकते हो। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। एज ए इंट्राडे ट्रेडर मैं आपको बताना चाहूँगा किस तरीके से मैं प्लान करता हूँ trading करने के लिए। फर्स्ट थिंग, मैंने डिसाइड कर लिया मुझे ट्रेडर बनना है, मुझे शॉर्ट टर्म trading करना है, लेकिन अभी क्वेश्चन आ जाता है स्टॉक सिलेक्ट कैसे होगा, स्टॉप लॉस कहाँ डालेंगे, प्लान क्या करेंगे, टारगेट क्या रहेगा, ये सारे चीज़ों के ऊपर एक ओवरऑल पिक्चर मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ। फर्स्ट थिंग, आप जब मॉर्निंग में उठते हो आप एक प्लान आपके पास रेडी होना चाहिए, आज दिन भर आपको करना क्या है। तो आपको करना क्या है, पहले आपको लिखना है आज का डायरेक्शन आपको लग क्या रहा है। भले आप गलत हो, यहाँ पे गलत गलत होने से बेनिफिट ये है आप कुछ चीज़ें नया सीख पाओगे। इट्स ऑलवेज बेटर कुछ गलती आप लोग करो तभी आप लोग सीख पाओगे। तो पहले क्या करना है, माइंड में एक डायरेक्शनल व्यू लिखना है कि आज मार्केट जा कहाँ सकता है। जस्ट इमेजिन आप लोग इनिशियल डेज में कुछ स्टॉक्स में ट्रेड करता होगा, कोई इंडेक्स में करता होगा, कोई ऑप्शंस में करता होगा। आपको पहले फिगर आउट करना है कल मार्केट जा कहाँ सकता है, जितना भी आपके पास नॉलेज हो, आप गलत भी करो या फिर कल सुबह लिख लो मार्केट आज ऊपर जाएगा। अगर ऊपर जा रहा है, कल सुबह मार्केट अगर ऊपर जा रहा है, आप कुछ क्वांटिटी बाय करो। फिर आप मुझे पूछोगे सर स्टॉप लॉस कहाँ लगाए, प्लानिंग क्या होना चाहिए। Stop loss itself saying you कि नहीं ये लॉसेस आपको बंद करना पड़ेगा। आपने सौ में बाय किया, कोई 80 में लगा सकता है, कोई 50 में लगा सकता है, कोई 70 में लगा सकता है, या फिर कोई ओवरनाइट उसको छोड़ के भी जा सकता है। एक पॉइंट हमेशा ध्यान में रखो, जितना आपका रिस्क कैपेसिटी है जितना लॉसेस लेके आप रात में इजीली सो सकते हो उतना ही लॉसेस प्लान करना। अगर उससे ज़्यादा लॉसेस ले रहे हो तो फिर trading करियर आपको बहुत टाइम लगेगा बनने के लिए। लेकिन इनिशियल स्टेज में मैं आपको सजेस्ट करूंगा ये कुछ थाउजेंड्स में ही होना चाहिए, क्योंकि फिर आपको ओवरनाइट अगर लेट से आपका कुछ लाखों में प्रॉफिट हुआ या 10 लाख में प्रॉफिट हुआ या फिर कुछ लाख में लॉस हुआ, ये आपको बहुत ज़्यादा पैनिक कराएगा। तो इनिशियल टाइम में हमेशा ये ध्यान में रखिए कुछ कम कैपिटल से Stock Market को शुरू करना चाहिए। फर्स्ट प्रूव योरसेल्फ कि नहीं आप मार्केट से पैसा कमा सकते हो, फिर आप कहीं से भी पैसा अरेंज करके बाद में डाल सकते हो, लेकिन मेक श्योर पहले स्लो एंड स्टडी आपको ग्रो करना है। ये आपका हो गया। कुछ लोगों का होगा चलिए ये हम तुम लोग प्लान कर लिए इंडेक्स के ऊपर। कोई बोलेगा सर हम लोग अगर स्टॉक्स में ट्रेड कर रहे हैं उसको कैसे प्लान करेंगे। बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं सर आप स्टॉक सिलेक्ट कैसे करते हो। मैं आपको एक ईजी प्रोसेस बताता हूँ, आप थाउजेंड्स ऑफ वीडियो आपको मिल जाएंगे स्टॉक सिलेक्ट कैसे होता है, लेकिन मैं आपको एक ईजी वे बताऊँ। आप अपने आप को सोचो, लेट से आप एक फार्मर हो, आप अपना सब्जी का स्टोर लगाओगे कहाँ पे, जहाँ पे मार्केट प्लेस है, जहाँ पे आपको बाई सेल करने के लिए ऑडियंस मिलेगा उसको सेल करने के लिए। I hope मेरा पॉइंट आप लोग समझ रहे हो। सेम आपको अगर कोई स्टॉक बाय या सेल करना है, पहले मेक श्योर कीजिए आप वो स्टॉक के अंदर लिक्विडिटी है या नहीं है। It is that simple. अगर वो स्टॉक लिक्विडिटी है नहीं आपको कैसे पता चलेगा? निफ्टी 50 के अंदर जितने स्टॉक्स मिलते हैं नो डाउट वो इंडिया के टॉप 50 मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी है, तो उसके अंदर 110% आपको लिक्विडिटी मिल जाएगा। आपका एक्स वाई जेड सेटअप हो या फिर जैसे मैंने आपको बताया, जस्ट इमेजिन करो कल सुबह आप उठ के आए और बोले रिलायंस ऊपर जाएगा, तो रिलायंस आपने क्यों चूज किया? क्योंकि वो निफ्टी 50 के अंदर आता है। तो मेक श्योर कीजिए आपका कोई भी सेटअप हो, कोई भी स्ट्रैटेजी हो, वो निफ्टी 50 अंदर ही होना चाहिए, उस स्टॉक के अंदर इनिशियल डेज में। अगर हो गया कल सुबह इमेजिन कीजिए रिलायंस ऊपर जा रहा है, आप बाई करोगे, प्लान के हिसाब से स्टॉप लॉस डालोगे और स्टॉप लॉस का डबल आपका टारगेट होना चाहिए। इतना आपको इनिशियल स्टेज में प्रैक्टिस करना चाहिए। मैंने आपको बताया ये बहुत डिफिकल्ट Journey नहीं है या इतना ईजी भी नहीं है। अगर सिंपल वर्ड्स में बोलूँ आप लोगों को, trading is simple but not easy. अगर ये लाइन आप समझ गए, क्योंकि मैं आपको प्रोसेस बता दूंगा, आपको सिंपल लगेगा, जब आप फॉलो करोगे तभी आपको समझ में आएगा क्या क्या डिफिकल्टीज, क्योंकि आप अपने साइकोलॉजी के साथ डील करोगे हर एक ट्रेड में। आपने 100 में बाई किया, आपका 140 का टारगेट था, मार्केट 130 तक जाएगा, तब आपको बार बार माइंड में लगेगा मैं प्रॉफिट बुक करूं रख दूं। अगर मार्केट 140 डायरेक्टली चला गया, आप सोचोगे नेक्स्ट ट्रेड में इसको मैं थोड़ा और होल्ड करके रखूंगा सो that कि मैं और ज़्यादा प्रॉफिट कमा लूँ। ये ग्रीड एंड फियर बार बार आपको इंटैक्ट करते जाएंगे। मैंने आपको क्या बोला, फॉलो योर प्रोसेस। जो आपका trading प्लान था, एंट्री पॉइंट फिक्स हो गया, स्टॉप लॉस जितना आपका कैपेसिटी फिक्स हो गया, इसका डबल आपका टारगेट। एक बार आप ट्रेड में एंटर हो जाते हो, there should not be any second option, आपके पास और कोई ऑप्शन होना ही नहीं चाहिए। इधर स्टॉप लॉस लोगे या टारगेट लोगे, इसके अलावा और कुछ होना नहीं चाहिए। अगर आप इतना चीज़ें फॉलो करोगे, लोग गलती ये करते हैं अपना ट्रेड लेने के बाद बार बार एम टू एम देखते हैं। एम टू एम होता क्या है, टोटल दिन में आपका कितना लॉसेस हुआ है, कितना प्रॉफिट हुआ है।
उतना देखते रहते हैं। अच्छा ट्रेडर मैं आपको बोलता हूँ, profit is just a number. आप प्रोसेस को फॉलो करते चलो, जो भी आपके trading प्लान में उसको फॉलो करते चलो। जब तक आप ये करते रहोगे तब तक आप धीरे धीरे ग्रो करते रहो। क्योंकि मैंने भी थाउजेंड में ट्रेड किया था, फिफ्टी थाउजेंड, और बाय डिफॉल्ट लोग मुझे समझते हैं कि नहीं सर आपने trading ही क्यों चूज किया। एक बात मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि मेरे पास इतना पेशेंस नहीं था पाँच साल में वेट करूँ पैसा कमाने के लिए, इसीलिए मैंने डिसाइड किया था Investing थोड़ा सा मैं बाद में करूँगा, मुझे trading करना है इनिशियली। इस तरीके से मैंने लॉसेस और प्रॉफिट करके एक trading प्लान बनाया। दिन भर में मेरे माइंड में चलता क्या है, कहाँ पे साइकोलॉजी इशू आ रहा है, कहाँ पे मुझे फियर आ रहा है, कहाँ पे मुझे ग्रीड कंट्रोल करना है, ये सारे पॉइंट जब आप फाइंड आउट करोगे तब आप धीरे-धीरे ट्रेडर बनोगे। एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोग हमने बहुत टाइम इन्वेस्ट किया, बहुत हार्डवर्क किया है, बहुत पैसा गया है, लेकिन आपको इन द एंड में ट्रेडर बनना है। ट्रेडर इन द सेंस आप जब भी उठोगे, मार्केट जब भी आपको दिखेगा, आप पैसा कमा सकते हो। जो आपका लॉसेस है, जो आपका हार्डवर्क है, वो सेम डे पे रिकवर हो सकता है। लेकिन मेक श्योर कीजिए दो महीने पहले जैसे आप ट्रेड करते थे आज वो गलती ना हो, या एक साल पहले जब आप गलती करते थे आज वो सेम गलती रिपीटेटिव मत करो, क्योंकि आपको पता है trading कैसा होता है, प्लान कैसे किया जाता है, लेकिन आप अपना ही रूल फॉलो नहीं करते। आई होप मेरा पॉइंट आप लोग समझ रहे होंगे। अगर ये सारी चीज़ें आप फॉलो करते हो तो trading will become very easy. तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, जब आप trading स्टार्ट करते हो, स्टॉक प्लान कर लिया, निफ्टी फिफ्टी के अंदर आपको स्टॉक सिलेक्ट करना है। कुछ लोगों के माइंड में ये आ रहा होगा, सर हम लोग बाय एग्जैक्टली करेंगे कैसे, एंट्री कहाँ पे करेंगे, एंट्री करने के लिए क्या हम लोगों को टेक्निकल देखना चाहिए या फंडामेंटल देखना चाहिए, आप वॉल्यूम देखते हो या प्राइस देखते हो। एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा, आपने Stock Market के ऊपर कितना टाइम इन्वेस्ट किया है, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, उससे ज़्यादा आप इन्वेस्ट नहीं किए होंगे। लेकिन एक इंडिकेटर डेवलप करने के लिए एक पर्सन अपना पूरा ज़िंदगी लगा देता है उसके पीछे। तो आप ये बोल ही नहीं सकते कि नहीं इंडिकेटर लगाने से पैसा नहीं बनता है। ये आपका पर्सनल लेवल का चॉइस होना चाहिए, क्या आपको प्राइस समझ आ रहा है, क्या आपको वॉल्यूम में ज़्यादा कंफर्टेबल है या फिर आपको इंडिकेटर में कंफर्टेबल है। हर एक चीज़ें, अगर लेट्स इमेजिन कोई अगर पर्सन बोल रहा है कि नहीं हंड्रेड परसेंट बस प्राइस देखने से पैसा मिलता है, तो फिर वो अपना हंड्रेड परसेंट पैसा एक ही स्टॉक पे लगा देगा, एक ही प्राइस एक्शन पे लगा देगा। नहीं, हमेशा वहाँ पे एक प्रोबेबिलिटी रहता है। Same in the case of indicator, price action, या फिर आप अगर कोई दूसरा मेथड या फंडामेंटल देख रहे हो, लेकिन मेक श्योर कीजिए आपको अच्छा क्या लग रहा है। मुझे आप पूछोगे सर आप आइडेंटिफाई कैसे करें हमको इंडिकेटर अच्छा लग रहा है या प्राइस अच्छा लग रहा है या वॉल्यूम या कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल, ये देखना चाहिए। हर एक चीज़ें आपको एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। एज ए मतलब मैं जब स्टार्ट किया था उस टाइम पे मैं क्या किया था, उस टाइम पे मैं हमेशा मैं पहले कुछ पैसा रखता था स्टॉक बाई करने के लिए, कुछ पैसा ऑप्शन बाई करने के लिए, कुछ इंडिकेटर के ऊपर, कुछ वॉल्यूम के ऊपर, कुछ प्राइस के ऊपर। इन द एंड में मुझे समझ में आया प्राइस मुझे नेकेड चार्ट जो एम्प्टी चार्ट्स रहता है वो मुझे ज़्यादा समझ में आ रहा है इंस्टेड ऑफ इंडिकेटर। लेकिन मैं इंडिकेटर को भी रेस्पेक्ट करता हूँ, वो कभी मुझे भी पैसा दिए थे कमा कर। आई होप मेरा पॉइंट समझ रहे हो। इट डजेंट मीन दैट आप इंडिकेटर लगाओ या फिर वॉल्यूम लगाओ, हर एक लाइन पे आपको पैसा मिलता है। लेकिन आप आज से आपका काम यही होना चाहिए, लेट्स इमेजिन आप और दो महीने तीन महीना दो, इंडिकेटर होता क्या है समझने के लिए ब्लॉग पढ़ो। आजकल सोशल मीडिया के अंदर आपको एनफ इन्फॉर्मेशन मिल रहा है, पहले इन्फॉर्मेशन ही नहीं था।
आज ओवरलोडेड इन्फॉर्मेशन है, लेकिन पहले जाओ देखो प्राइस एक्शन होता क्या है, कैंडलस्टिक होता क्या है, चार्ट पैटर्न होता क्या है। जो भी आपको सुनने के लिए अच्छा लग रहा है कल सुबह जाके आपको उसको इंप्लीमेंट करो। अगर आपको लग रहा है तीन महीने मेरा वेस्ट हो जाएगा, एक साल मेरा वेस्ट हो जाएगा अगर ये सारे प्रोसेस में फॉलो करता रहूँगा, तो आप क्या सोच रहे हो, कल सुबह आपने उठे सुबह और पैसा लगाया वो डबल हो गया, आप ट्रेडर बन गए। इस तरीके से वो कभी जस्टिफाई नहीं होगा। Quick income, quick profit, market हमेशा रिटर्न ले जाता है। होगा क्या, आप सोचोगे मैं एक लाख में स्टार्ट किया हूँ, पाँच लाख बन गया तो मैं निकल जाऊंगा और ट्रेड नहीं करूंगा, मेरा कैपिटल फाइव टाइम्स हो चुका है। लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, अगर आप एक का पाँच कमाए हो सडन फ्लो में या फिर किस्मत से आपको मिल गया है, एक टाइम आप लकी हो, लेकिन ये कंटिन्यू नहीं होगा। आपको बार बार लगेगा चलो और एक बार ट्राई करते हैं और एक बार हम लोग ट्रेड करते हैं, तभी आपको पता चलेगा जो आपने पैसा कमाया it just a fluke, अभी एक टाइम पे आपको मिला है। सस्टेनेबल कंटिन्यूसली प्रॉफिट कमाने के लिए आपको एक प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा, that's for sure. I hope मेरा पॉइंट आप लोग समझ रहे होंगे। तो ये टेक्निकल वर्सेस इंडिकेटर या Investing या फिर फंडामेंटल नहीं है, it's all about in the end में आपको पैसा मिलना चाहिए। आप कोई भी फॉर्म चूज करो, लेकिन फॉर्म चूज कैसे करोगे, आप अपने स्टाइल से आपको समझ में आएगा। यहाँ पे अगर आप क्रिकेट का एग्जाम्पल लूँ, धोनी भी रन बनाता है, इवन विराट कोहली भी रन बनाता है, लेकिन दोनों का batting form, batting style completely अलग है, आप समझ रहे हो। लेकिन इन द एंड में रन बनाना चाहिए सेम। आपका फोकस ये होना चाहिए आप कहाँ से पैसा कमा सकते हो, कौन सा पॉइंट आपको ज़्यादा इजी लग रहा है, आप पैसा क्यों नहीं कमा पाए हो। मैं आपको अगर सिंपल बताऊं, you are not capable enough to handle your money. अगर आप उतना कैपेबल हो जाते तो फिर आपको प्रॉफिट मिल जाता। तो पहले अपना कैपिटल को हैंडल करना सीखो। लॉस लेने के बाद आप इजीली जाके घर पे सोना सीखो। ये ना हो कि नहीं अगर मेरा एक लाख चला गया है, कल सुबह उठ के आके मुझे बहुत सारे लोग बोलते हैं मेरा एक लाख ही बस रिकवर हो जाता तो मैं trading छोड़ दूंगा, मेरा जो बेसिक कैपिटल है वो बस रिकवर हो जाए। ऐसा trading होता नहीं है। जस्ट मतलब don't do it for fun कि नहीं आपको आए मार्केट के अंदर आपको इतना पैसा चाहिए तो इसके लिए मार्केट ही शॉर्टकट नहीं है। ये एक बिजनेस है, फॉर्म है, आप लोगों को डिसाइड करना है। आपके सामने मैं भी प्रॉफिट कमाया हूँ और बहुत सारे रेफरेंस आपको बहुत जगह मिल जाएंगे, बस आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट्स करना है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि नहीं मैंने टाइम वेस्ट किया है, और मैं भी सोचता था कि नहीं मैंने बहुत टाइम वेस्ट किया है ट्रेडर बनने के लिए। लेकिन आपको अगर मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं, what is the best time to start trading और Investing, आप मुझे बोलोगे कि नहीं 2007 या 2008 या 2020, ये सारे मार्केट बोलोगे। मैं आपको बोलूँगा सारी चीज़ें जा चुकी है, जिस दिन से मार्केट स्टार्ट हुआ है that the best place to start the business, वो टाइम सबके हाथ से जा सक जा चुका है। लेकिन what is the second best time, right now. अगर आप अभी से काम नहीं करोगे तो आप 10 साल के बाद फिर से रिग्रेट करोगे मैंने Stock Market में क्यों इन्वेस्ट नहीं किया, क्यों मैंने trading स्टार्ट नहीं किया। I hope मेरा पॉइंट आप लोग समझ रहे होंगे। मेक श्योर हर एक चीज़ एक कैलकुलेटेड रिस्क लेके स्टार्ट करो। अगर आपका रिस्क सही है तो आपका रिजल्ट सही होगा।
अगर आप इस टॉक के एंड तक पहुंच चुके हैं तो मैं आपको जोश टॉक्स का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूं, जिससे मैं काफ़ी देर से जुड़ा हुआ हूं और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं। जोश टॉक्स ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है Josh Skills. अब वो नया नहीं रहा, काफ़ी टाइम से है, लाखों लोग उसको अब यूज़ करते हैं। और Josh Skills पे आप अपनी ज़िंदगी के लिए कोर्सेज ढूंढ सकते हैं। वो कोर्स नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे, वो कोर्सेज जो आपकी ज़िंदगी में आपको कैसे जीना चाहिए वो सिखाएंगे। मैंने खुद Josh Skills पे बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं, पब्लिक स्पीकिंग पे, इमोशनल क्राइसिस कैसे हैंडल किया जाए, अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाए। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। आज ही डाउनलोड करें Josh Skills का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।